Hi guys, welcome to Sarkar Traders. और सरकार ट्रेडर्स में मैं पिछले वीक थोड़ी सी बिजी था एंड इस वीक में कंटिन्यू मैं आपके साथ हमारे टेलीग्राम चैनल के साथ जुड़ा रहूंगा। जिन लोग इस वीडियो को फर्स्ट देख रहे हैं उनको मैं बताना चाहता हूं जो हमारा जो वीडियोज़ है इसके अंदर हम global market, option chain and FIs DIs के एक्टिविटीज़ कर रहे हैं। इनको पूरा ब्रीफ करके और टेक्निकल चार्ट के मदद से मैं आपको समझाता हूँ कि नेक्स्ट वीक या नेक्स्ट डे आपको कौन सी ट्रेडिंग सेशन बढ़िया रहेगा, कौन सी ट्रेडिंग लेवल बढ़िया रहेगा। ओके, तो आप अगर फर्स्ट टाइम वीडियो देख रहे हैं तो बहुत क्लियरली बने रहिए, समझने का कोशिश कीजिए। अगर आप फ्री में टेक्निकल analysis सीखना चाहते हैं तो मेरे ख्याल से सरकार ट्रेडर्स के अलावा इतने briefly trend line analysis and market sentiments analysis शायद ना मिले। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छा लग रहा होगा तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। अगर अच्छा लग रहा है तभी सब्सक्राइब कीजिएगा, अदरवाइज कोई कंपलसरी नहीं है। तो हमारा जो 25 का जो ऑनलाइन क्लासेस था वो क्लास 25 को नहीं स्टार्ट हो पाया था और वो क्लास आज हमारा शुरू हो रहा है 26 को, राइट। तो अभी हम चलते हैं निफ्टी का analysis के ऊपर और सबसे पहले मैं निफ्टी का चार्ट में चलूंगा। हमने क्या देख पा रहे हैं, हम यहाँ पे देख पा रहे हैं एक ह्यूज फॉल हुआ था और इस फॉल के बाद फिर मार्केट एक पॉजिटिव गैप अप हुआ है। इसके पीछे कारण क्या है, मतलब इसके लिए मैं दूसरा चार्ट में लेके चलूंगा। किसके चार्ट? क्रूड ऑयल का चार्ट। अब देखो commodity market and equity market, बहुत सारे नए दोस्तों को तो इतनी थोड़ी सी गहराई नहीं पता होता है। मैं उनको बताना चाहता हूँ जो मार्केट के अंदर मेन फैक्टर होता है commodity market and equity market. जब इक्विटी मार्केट बहुत तेजी से चढ़ता है तो कमोडिटी मार्केट अक्सर गिरता है और इक्विटी मार्केट जब गिरता है तो कमोडिटी मार्केट चढ़ता है। एक सिंपली मैटर है। बट यहाँ पे क्रूड ऑयल को गिरना और क्रूड ऑयल को चढ़ना, इसके पीछे दो अलग अलग कारण था। हमें ये पता है कि यूक्रेन के साथ रशिया का जो लड़ाई चल रहा है, अब यूक्रेन के अंदर सबसे मेन प्रोडक्ट क्या है, मेन किस लिए मशहूर है, तो हम सबको ये पता है जो यूक्रेन के ऊपर हमने ऑयल फैक्ट्रीज एंड ऑयल जो खनिज है उनके लिए बहुत बड़ा मशहूर है। तो यूक्रेन के अंदर ऐसी स्थिति चल रहा था जिसके वजह से बाकी देशों में ऑयल सप्लाई के ऊपर एक कमियां आने का आशंका था। ओके, तो ऐसी सिचुएशन पे अगर ऐसे हमें डर लग रहा है तो डेफिनेटली आपको ऑयल जो है वो बहुत हाई प्राइस में जाना चाहिए। और उसके बाद फिर गिरा क्यों, जब बाद में अमेरिका, ओवरऑल क्या है, अमेरिका ने पूरा चीज़ों को कंट्रोल करने के ठेके लेके रखे हैं, अदरवाइज उनके पास पावर है। तो उन्होंने क्या बयान दिए हैं कि उन्होंने ये बयान दिया है कि नहीं, इसके ऊपर आपको यूक्रेन का जो स्थिति चल रहा है इसके ऊपर क्रूड ऑयल के ऊपर या ऑयल सेक्टर के ऊपर हमने इतनी ज़्यादा प्रेशर आने नहीं देंगे, हम कंट्रोल करने का कोशिश करेंगे। तो ये जो दो न्यूज़ है, ये दो न्यूज़ मार्केट को काफ़ी हद तक राहत दिया है और क्रूड ऑयल के अंदर जो तेजी आया था वो तेजी फिर से वापस हो गया। आया समझ में? चलो ओके। अब देखिए यहाँ पे जो नेक्स्ट जो सिचुएशन आता है वो नेक्स्ट सिचुएशन आता है निफ्टी अब होगा क्या सर, सीधा सीधा बताओ ना सर निफ्टी क्या होगा। थोड़ा सा तसल्ली रखिए, इंतजार का फल मीठा होता है, समझने का कोशिश कीजिए। ओके, अभी हमने यहाँ पे देख रहे हैं कि SGX Nifty US market आप देख पा रहे हैं जी कितने पॉइंट अप है, और 221 यूरोपियन मार्केट का FTS, CAC, DAX सब में एक पॉजिटिव रुझान एंड एशियन मार्केट के ऊपर ही सिमिलरली हमारे को SGX Nifty के ऊपर 317 पॉइंट का एक पॉजिटिवनेस हमें दिखाई दे रहा है, राइट। अब देखिए, अब ये जो सारे न्यूज़ है, ये तो पॉजिटिव ही है। अब फ्राइडे से लेके मंडे तक हो जाता है 2 दिन का छुट्टियाँ, इसका बीच में अगर कुछ और खराब न्यूज़ आ जाता है, अगर और थोड़ी सी पॉजिटिव न्यूज़ आ जाता है तो ये 317 पॉइंट है वो 400 पॉइंट जा सकता है। और ऐसे अगर सिचुएशन बनाएगा तो इंडियन मार्केट ओपन होने जाएंगे कहाँ पे, देखिए अभी है 16,668, यहाँ से हम 200 से 250 पॉइंट जोड़ेंगे, राइट। 200 से 250 पॉइंट यानी कि ये जोड़ने के बाद हमारा जा रहा है 815 नियर अबाउट। अब हमने यहाँ पे क्या देख पा रहे हैं, देखिए यहाँ पे मैं एक ट्रेंड लाइन ड्रॉ कर रहा हूँ आपके सामने। हम धीरे धीरे टेक्निकल की तरफ बढ़ रहे हैं, ओके। अब यहाँ से एक ट्रेंड लाइन जो ड्रॉ कर रहे हैं ये आपको मंडे के लिए फर्स्ट क्लास हो जाएगा रेजिस्टेंस, राइट। और जब भी कोई लेवल रेजिस्टेंस बनता है तो उसे ब्रेक करने के लिए क्या होता है, या तो फिर इस लेवल के ऊपर मार्केट को ओपन होगा, यानी कि 16,880 के ऊपर मार्केट को ओपन होना है, समझ में आ रहा है। तो इसके ऊपर सस्टेनेबल होना है, ऐसे ना हो कि इसका करीब, ध्यान से देखिएगा, मैं हमेशा ये पिन पॉइंट आपको एनालिसिस यहाँ से समझने का कोशिश करता हूँ, राइट। 16,880 टू 90 इस लेवल को अगर मान लो यहाँ पे ओपन हुआ और यहाँ पे ओपन होकर यहाँ तक पॉजिटिव गया तो आपको यहाँ पे केयरफुल हो जाना है, ओके, क्योंकि यहाँ से मार्केट फिर डाउन आ सकता है as per technical power, right. अब यहाँ पे फर्स्टली सपोर्ट कहाँ लेगा, देखो फर्स्टली सपोर्ट कहाँ लेगा ये मैं आपको बताऊंगा। जो प्रीवियस डे का हाई और इस दिन का हाई, यहाँ पे हम लाइन ड्रॉ करेंगे तो इसका बीच में अगर मार्केट फंस जाता है तो हो सकता है मंडे के सेशन आपको इसको बीच में फंसा सकता है, क्योंकि ऐसे मार्केट में मौका किनको मिलता है, जो BTST कर रखे हैं। बट BTST करना भी नहीं चाहिए, बिल्कुल गलती से भी नहीं करना चाहिए फ्राइडे के सेशन में मंडे के लिए जब ऐसी सिचुएशन चल रहा है। रिक्सी ट्रेडर्स, हाँ, जिनके पास 1 लाख रुपया है वो 5,000 का दाव लगाना चाहते हैं, 10,000 का दाव लगाना चाहते हैं, वो बात अलग होता है, ओके। तो ऐसे सिचुएशन में मंडे के दिन आपको इस रेंज को देखना चाहिए। अब रेंज को मैं लिख के दिखा देता हूँ कि क्या लेवल है। तो लेवल आपको होगा 16,800 टू 16,900। क्लियरली सुन लीजिए, 16,800 टू 16,900 ये मेरा मंडे के लिए एक क्लियर लेवल रहेगा। जब तक ना 16,900 के ऊपर मार्केट सस्टेनेबल हो रहा है, सस्टेनेबल मीन्स, फिर कमेंट्स करेंगे सर सस्टेनेबल मीन्स कितना टाइम, तो मैं यहाँ पे बोलूँगा एक 1 आवर से कैंडल क्लोजिंग होना है और उस 1 आवर से कैंडल के ऊपर फिर से ये चलना चाहिए, ओके, तब मैं यहाँ पे सस्टेनेबल मानूंगा। अदरवाइज आपको इसी रेंज के बीच में फिर प्रीमियम डीके कराएगा। अब फिर से एक सवाल आता है, प्रीमियम डीके कब होता है, कैसे होता है? देखो, जब हमें इंडिया विक्स एक हाई लेवल पे दिखता है, जब इंडिया विक्स एक हाई लेवल पे दिखता है तब हमारे को प्रीमियम डीके होने का चांसेस ज़्यादा रहता है। अब हम इंडिया विक्स देख रहे हैं 32 चला गया था, अब 26 में आके रुका है। अब इंडिया विक्स का भी एक सपोर्ट लेवल यहाँ पे आ रहा है। अगर इंडिया विक्स इससे भी नीचे और डाउन होता है तो फिर मार्केट के अंदर इतनी वॉलेटिलिटी थोड़ा सा कम होते जाएंगे, ओके। तो काफ़ी चीज़ सीखने के लिए मिल रहा है कि नहीं आपको?
ओके, चलो अब हम बात करते हैं कि जो मैं एक प्रेजेंटेशन तैयार किया हूं। अब इस प्रेजेंटेशन के अंदर हम देख पा रहे हैं कि जो FIS का डेटा क्या आ रहा है। देखो यहाँ पे क्या होता है, क्लाइंट ने कितना ट्रेडिंग कर रहे हैं, क्या लॉन्ग कर रहे हैं, क्या शॉर्ट कर रहे हैं, DIS ने क्या लॉन्ग कर रहे हैं या शॉर्ट कर रहे हैं, FIS ने क्या लॉन्ग शॉर्ट कर रहे हैं, and proprietor PRO means proprietor क्या लॉन्ग या शॉर्ट कर रहे हैं। ठीक है, लॉन्ग मीन्स बाइंग करके चलना, शॉर्ट मीन्स सेलिंग करके चलना। अब लॉन्ग जब हमें यहाँ पे मेनली जो चीज़ देखना है वो है FIS ने क्या कर रहे हैं, यानी कि फॉरेनर इन्वेस्टर अगर इंडियन मार्केट में बाइंग प्रेशर लेके लौट रहे होंगे, फॉरेनर इन्वेस्टर अगर इंडियन मार्केट के ऊपर बाइंग प्रेशर लेके लौट रहे हैं, ये एक अच्छा सिग्नल होते हैं। ओके, कभी भी मार्केट के अंदर 10%, मार्केट मीन्स निफ्टी के अंदर हाई लेवल से 10 to 15% अगर 1 मंथ के अंदर गिर जाता है तो वो टाइम आपके लिए एक बेटर इन्वेस्टमेंट टाइम रहता है। ध्यान दीजिएगा, जब भी निफ्टी के ऊपर 1 and 1.5 month में 10 to 15% decrease हो जाता है, हमने यहाँ पे क्या देख पा रहे हैं जी, 18,300 से लेके मार्केट आ गया है 16,000 में, कितना परसेंट डाउन हुआ है? Okay, clean 2,000 point down within 2 month. Okay, within 2 month. तो बेटर अपॉर्चुनिटी जिन्होंने इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं, धीरे धीरे माल उठाते रहिए। Okay, as per SIP systematical तरीके से आप धीरे धीरे माल उठाते रहिए, जो लॉन्ग टर्म गेनर है, mid term and long term investor है। ओके, तो चलिए अब हमने मंडे का निफ्टी का सिचुएशन तो देख लिया, निफ्टी का लेवल तो हम समझ लिए हैं, बट अभी समझेंगे। देखो निफ्टी का क्लियर मैं चार्ट बता दूं, इसको आगे मुझे नहीं लगता है बहुत ज़्यादा आपको बताना है, और ज़्यादा क्लियर करना चाहते हैं तो कल मैं जब लाइव में आऊँगा, कल मैं 1 बजे आपके साथ लाइव में आऊँगा और लाइव सेशन ज्वाइन कीजिए निफ्टी का, और डिस्कस मैं करूँगा वहाँ पे जो और क्या क्या हो सकता है। ओके, तो अब मैं बैंक निफ्टी में चलूँगा, बैंक निफ्टी के ऊपर क्या चार्ट निकल के आ रहा है, इसका क्या लेवल निकल के आ रहा है, ये भी मैं बात करूंगा। और दूसरा एक मेन इंपॉर्टेंट बात करूंगा कि यहाँ पे निफ्टी ने 200 डेज लाइन को ब्रेक किया था। अब ये क्या है 200 डेज लाइन दोस्तों, ये होता है मूविंग एवरेज, और ये मूविंग एवरेज टेक्निकल एनालिसिस के लिए एक बहुत इंपॉर्टेंट मूविंग एवरेज होता है। और साथ ही में मैं यहाँ पे आपको दिखाऊंगा मूविंग एवरेज 200 डेज, और ऐसी सीक्रेट मूविंग एवरेज जो एनालिसिस होता है ये हमारा कोर्स के अंदर आपको बताया जाता है कि ये सीक्रेट मूविंग एवरेज एनालिसिस अगर आपने सीख गए हैं तो मार्केट का मैं समझता हूँ 15 to 20% तो आपको क्लियर हो गया है। ओके, तो यहाँ पे क्या है देखो, बैंक निफ्टी का जो लेवल है ये 200 डेज लेवल को रेजिस्टेंस फेस कर रहा था पिछले 2 दिन से। ओके, एंड बाकी ऑल सेक्टर मैं दिखाऊंगा, और उससे पहले मैं बता देता हूँ कि बैंक निफ्टी का क्या ट्रेडिंग जोन हो सकता है, क्या ट्रेडिंग लेवल हो सकता है। तो यहाँ पे मैं बात करूंगा 37,000।
ओके, देखो 400-500 पॉइंट गैप अप होना ये कोई बड़ी बात नहीं है। और यहाँ से सेम जैसे मैं आपको निफ्टी का रेजिस्टेंस दिखाया था, अगर मैं इस बैंक निफ्टी का भी रेजिस्टेंस दिखाऊं तो ये ट्रेंड लाइन कहाँ पे आ रहा है वो भी मैं आपके साथ ड्रॉ कर रहा हूँ। देखो वीडियो थोड़ा सा लंबा हो सकता है, लेकिन जिन्होंने एज पर लर्निंग पर्पस मेरे वीडियो देखते होंगे वो कभी बोरिंग नहीं होंगे, इतना तो मुझे कॉन्फिडेंस है। मैंने एक के बाद एक टॉपिक बताते जा रहा हूँ, कोई फालतू बातें नहीं है यहाँ पे। ओके, और इन चीज़ों को आप नोट डाउन करेंगे तो हर रोज का वीडियो थोड़ी थोड़ी देखेंगे, डेफिनेटली आप मार्केट को सीख पाएंगे। अगर आप सीखने के लिए आ रहे हैं, अगर आप टिप्स के पीछे भागेंगे तो पूरा जिंदगी टिप्स के पीछे भागते जाएंगे, मिलना दुलना है नहीं कुछ। ओके, तो यहाँ पे क्या लेवल निकल के आ रहा है आपको ज़्यादा ब्रीफ करने की जरूरत नहीं है। तो जो लेवल मैं देख पा रहा हूँ यहाँ पे देखिए, रेजिस्टेंस मंडे के लिए जो बन सकता है वो 36,900 बन सकता है। 37,000 के ऊपर जब खड़ा हो जाएगा तो यहाँ से 200 से 300 पॉइंट और पॉजिटिव एक्सपेक्ट कर सकते हैं, जो 37,300। वाई 37,300 हम क्यों बोल रहे हैं? क्योंकि यहाँ पे हमने 200 डेज मूविंग एवरेज bank Nifty के ऊपर हमने देख पा रहे हैं। ओके, तो इन लेवल पे थोड़ा सा केयरफुल रहिएगा। 37,300 तक मैं नहीं बोलूँगा, 37,200 से लेकर 300 काफ़ी रेजिस्टेंस ये फेस कर सकता है बैंक निफ्टी। तो इस जगह पे आपको किस तरीके से ट्रेडिंग करना है आप समझ पा रहे होंगे। ग्लोबल मार्केट का स्थिति बहुत ज़्यादा खराब नहीं रहेगा, तो डेफिनेटली मुझे लगता है मार्केट इस वीक धीरे धीरे आपको रिकवरी करने का कोशिश करेगा। मैं यहाँ पे और इंपॉर्टेंट चीज़ क्या दिखाने जा रहा हूँ, जरा ध्यान से देखिए। यहाँ पे मेरा ऑल सेक्टर्स है। ओके, अब देखिए निफ्टी का 200 डेज लाइन कहाँ है। मैं ट्रेंड लाइन अगर हटा दूँ तो यहाँ पे निफ्टी का 200 डेज लाइन, ओके, देख पा रहे हैं कहाँ पे ब्रेक हुआ है और इस कहाँ पे चल रहा है, यानी कि निफ्टी के लिए रेजिस्टेंस कहाँ पे बन रहा है 16,900, जो मैं टेक्निकल लेवल से भी आपको बताया हूँ। बैंक निफ्टी के लिए ऑलरेडी आपने देख चुके हैं। IT sector 200 days से ऊपर सस्टेन होने का कोशिश कर रहा है। Finance service sector, auto sector and metal sector, सब में ध्यान दे दीजिए क्योंकि बहुत ज़्यादा लंबा वीडियो हो जाएंगे। मैं आपको शॉर्टली इसको ब्रीफ करने की कोशिश करूंगा। Okay, energy sector and media sector, तो सब में हम क्या देख पा रहे हैं, जो 200 डेज लाइन को क्रॉस करने के लिए, यानी कि जो एक बुरी सपना आया था उस सपने को फिर जब कोई बुरी सपना आता है तो थोड़ा सा दिल तो दुखता है, थोड़ा खराब होता है, है ना, फिर उस सपने को भूलने के लिए थोड़ा सा टाइम लग जाता है, राइट। तो यहाँ पे भी सेम ऐसी है, एक बुरा सपना आया था, अब उसको भूलने के लिए थोड़ा टाइम तो देना पड़ेगा मार्केट को। ओके, हमें देना पड़ेगा। तो हमें ये देखना है कि सारे सेक्टर कैसे या निफ्टी कैसे धीरे धीरे 200 डेज को क्रॉस कर रहे हैं, उसके ऊपर सस्टेनेबल हो रहा है, तभी जाके पॉजिटिव आ सकता है। बट मैं डेफिनेटली एंड क्लियरली बिल्कुल ही मैं ये नहीं कहूँगा कि मार्केट का स्थिति फुल्ली सुधर गया है। जब तक ना ये दोनों देशों का जो लड़ाई का सिचुएशन है फुल्ली हमारे को एक क्लीन सिग्नल मिल रहा है, तब तक मैं थोड़ा सा आपको प्रिकॉशन रखने के लिए ज़रूर बताऊंगा और आपको थोड़ा सा डर के चलना चाहिए, थोड़ा सा हाथ खोल के नहीं चलना चाहिए। ओके, यहाँ पे जो मार्केट का दिग्गज रिलायंस, उसके ऊपर भी मैं डिस्कस करूंगा कि रिलायंस का मैक्सिमम बिजनेस क्या है, ऑयल के ऊपर है, ऑयल एंड गैस सेक्टर के ऊपर है, और oil and gas sector depend करता है फिर से यूक्रेन के ऊपर।
और वहाँ से जब ऐसे कुछ न्यूज आता है तो जिसकी वजह से रिलायंस के ऊपर एक कमजोरी एंड रिलायंस के ऊपर एक थकावट हमें देखने के लिए मिल रहा है। और यही थकावट आपको रिलायंस को आगे भी परेशान कर सकता है और रिलायंस को परेशान करेगा तो डेफिनेटली वो निफ्टी को परेशान करेगा। ओके, समझ में आ रहा है फैक्टर? तो आशा करता हूँ कि ये तमाम कंसेप्ट आपको अच्छा लगा है। मैं ऑप्शन चेन के ऊपर ज़्यादा नहीं गया हूँ कि ऑप्शन चेन आपको बहुत ज़्यादा चेंजमेंट तो नहीं बोल रहे हैं, बहुत ज़्यादा डाउन साइड नहीं बोल रहे हैं। और ऑप्शन चेन मैं अभी से अगर कुछ ब्रीफ करूंगा और न्यूज़ कुछ और आएगा तो ऑप्शन चेन ब्रीफ करना बेकार हो जाएगा। तो ऑप्शन चेन आप कहेंगे तो कल के दिन में भी मैं जब लाइव में आऊँगा तब भी मैं ऑप्शन चेन को डिस्कस करूँगा। और हमारे जो ऑनलाइन क्लासेस का फुल ब्यौरा है, फुल डिटेल्स है, ये आपके सामने है। तो thank you friends, आज का वीडियो में इतना ही। अगर अच्छा लगा तो लाइक कीजिएगा, आपका एक एक लाइक हमें समझाता है कि हमारा वीडियो आपको कैसे लग रहा है। Thank you friends, जय हिंद, जय भारत।